भोपाल में रवीद्दा टेगोर ईनुएस इट अइर्व्य कार्कम पूरे विश्य में च्याय हुआ हमारे साथ आईसेक्ट इनुवर्सिटी के फाउंडर संतोश चूबे जी मोजुद है उनी से बात करेंगे कि विश्योरंग कार्कम को लेकर क्या है सर विश्वरंग कारेक्रम लगातार किया जा रहा है, काफी भोपाल का नाम हो चुका है, सिर्फ विश्वरंग कारेक्रम की कारण ये आज विश्वरंग का सात्वा दिन है, विश्वरंग यू तो 14 नावंबर से शुरू हुआ था और रविंद भाहन से शुरू हुआ था जो देश के करीब करीब 500 स्थानों पे गई, 11 पुस्तक आत्रह निकाली गई थे हैं, 17 से हम लोग यहां पर हैं, कुछ अबाउ ठाकरे इंटरनेशनल सेंटर में, जिसमें बहुत सारे सत्र और बहुती अद्बू सत्र हो रहे हैं, वैचारिक प्रधान, विचार प्रधान सत्र भी हैं, पुस्तक चर्चाएं भी हैं, परिचर्चाएं भी हैं, बहुत सारे विश्यों पर, और शाम को युवाओं के लिए जो परफॉर्मेंसे हुए हैं, उसमें तो पूरा भूपार लगबग उपस्तित हुआ, जो विशेष सत्र सुबह हुए, उसमें भार्ती परंपर पर तीन सत्र हुए, अनिर सत्र बुद्दे जी थे, पवन वर्मा जी थे, मुखल कानिकर जी थे, उसके बाद कल के वैचार एक सत्र थे, उसमें मनोच पहवा ने सिनेमा और संगीत पर बातचीत की, आज के सत्रों में रसिका दुगल भी थी और विशाल भारतवाज जो जो यवाओं के लिए प्लान करते हैं, विचार प्रसान सत्र थे, तोपहर के सत्रों में सारे बड़े लिखक, मत्तब ब्रदलागर्ग आई है, मंताकाली आई थी, नंकिशोर आचारे थे, और भारत की अन्य भाषाओं के भी साथ भाषाओं के कभी लिखक यहां थे, उनको विच्वरंग अलंकरन भी दिया गया, प्रवासी भारती हैं, लगबद 30 देशों के, जिनमें प्रवासी भारती साहिकते पर बात हो रही है, तो उनका भी सम्मान मदवजर शासन की होर से MP टूरिजम डेपार्टमेंट ने किया, कोशिश ये भी है कि भोपाल एक ऐसा डेस् डेस्टिनेशन है, रिलिजिस डेस्टिनेशन भी है, और कल्चरल टूरिजम को बढ़ावा देने के तो MP टूरिजम भी बड़े प्रवाने पर मदद कर रहा है, साहित अकडमी है, मानव संग्राल हैं, और इस बार एक आदिवासीयों की संस्कृती पर भी एक समनांतर सत्र चल रहा है, जिसमें तीनों दिन उनकी साहित पर, उनकी कला पर बास्ची थी, और अधुत बात यह है कि एक बच्चों का भी फेस्टिवल साथ सा चला रहे हैं, उसमें लगभग तीन हदार बच्चा प्रति दिन आ रहा है विबन स्कूलों का, और उसमें उनकी कला के बारे प्रति दिन लगभग दस हदार से बारह हदार लोग इस फेस्टिवल में आ रहे हैं और यह बड़ी सा बलता कितार तबन हुआ, बीच में अंतराश्ट्री मुशारा भी किया गया था, तो वह भूपाल ने बहुत सा रहा है, वह अंतर यह जो विश्वरंग है, यह एक ऐसा रास्ता दिखाता है जो वैश्विक रूप से हिंदी और भारती संस्रिदी के प्रभाव के बारे में, और एक तरह का आदान-पदान मानवता वादी द्रश्टिकून के विकास जैसे बड़े लक्ष लेकी चल रहा है, पहले एसमें बारा देश थे, अब लगभग पचास हो चुके हैं, पर संक्या बढ़ती ही जा रही है, तो सबका बहुत धन्यवाद, आपका स्वागत, आज शाम को अभी शिल्पर राओ का गायन भी होगा, मानी गवर्नर चात्यवगड अभी समापन करेंगी, और उसके बाद में गायन समारू भी होगा, तो आज इसका समाप इसकारों में भी आता है और अच्छे साहित कारों में जो पुरुष्कित रहते हैं और लेखन में भी आता है, सर आपके कुछ लेखन भी हमने देखे हैं, सुने पढ़े हैं, जी जी, असल में तो मैं लगबग 30-35 वर्शों से लिख रहा हूं, मैं कविता भी लिखता हूं, कहानिया भी लिखता हूं, उपन्यास भी लिखता हूं, हाल में नया उपन्यास आया है, अनुवाद भी मैंने किये हैं, और वैचारिक गर्दी भी लिखाया है, मैं अलोशना भी थोड़ी-थोडी करता हूं, इस तरह मेरे हाँ वैचारिक रूप से, वैचार ये जो जितने विधायें हैं, इनके बीच कोई रेखायें नहीं है, और जिसमें मुझे आनन दाता है, वो काम करता हूँ, पहले संगीत कार जैसा है, मतलब मैं जलतरंग बजाया करता था, तो शुरू की बात है, कॉलिज जेस की, फिर दीरे दीरे साहिते में आया, थीटर में आया, और अब पत्रिकाएं, तीन-चार हम निकालते हैं, वनमाली कथा का संपादक हूँ, विष्वरंग पत्रिका जो पूरे विष्व में जाती है, उसका में संपादक हूँ, विज्ञान पर एक मात्र पत्रिका देश में हिंदी में निकलती है, 35,000 पत्रियां निकलती है, इलेक्ष्व हो रही है तो बागी देशों में हिंदी के हाल चाल क्या है और कैसे उसका विकास किया जा सकता है तो करीब 40 देशों पर अधारित विश्व में हिंदी रिपोर्ट भी रिलीज की गई है एक तरह का प्लेटफॉर्म बना है जहां से कि हम अगले चरण में जा सकते हैं आपको हि हिंदी में विज्ञान, हिंदी में अन्य विधाओं पर बातचीत, अन्य विश्यों पर बातचीत, हिंदी सहित का प्रोजेक्शन यह सब काम करते हैं ती 30-30 वर्शन से उननीस, 17-18, 17-19 अननीस तक आते आते ऐसा लगने लगा कि टेकलोजी अभी सरल कर रही है, टेकलोजी यह संभव बना रही है कि आप उसका वैश्यों क्विस्थार कर सके, फॉंड्स आ गये हैं, ट्रांसलेशन के टूर्स आ गये हैं, तो तेजी से आधन प्रदान किये रहा सकता है, इसको सोच के और हिंदी और भारती भास्टाओं को केंद में रखते हुए, यह फेस्टिवल प्लान हुआ था, अब इसके बहुत सारे आया हैं, इसमें जुड़ गए हैं, पर भास्षा इसके केंद में है, जानना चाहेंगे कि यह विश्यो रंग कारकम जो सभी व आनने देशों, जापान, तो यह कहां से आया है कि अपन इसको विश्यो रंग को भोपाल में स्टार्ट करें है, भोपाल देखिए वैसे तो देश का सांस्क्रितिक केंदर पहले से ही है, इसको सांस्क्रितिक राजधानी भी कहा जाता है, भारत बावन यहां है, यह मिंट और नहीं है, हमारे विश्यो रंग के नाम भी टेगोर विश्यो रखतित्व करें है, टेगोर मूलता यह सांस्क्रितिक व्यक्तित थे, तो भोपाल में करें से एक लक्ष है, आइकोर बीश्यो रखतित्व है, आइकॉन है, पुरे कई देशों में उनके बूरतियां लगी ह पर बात होती है, उनके अंताराष्टिता पर बात होती है. तो इन सब को देखकर बोपाल को चैनित किया गया है. अब भी बिश्यो रंग जो कार्कम चल रहा है अपना इसे तरह तरह के रंग तरह के लोगा है अन्य प्रदेशों से आए नागालेंड से देखा हमने आसम के हैंडिक्रप देखे हमने मेगाले के देखे उधर गुजरात के भी कुछ सामान पड़े हुए अर्वेद को लेकर भ करक्यान पड़े है पारमपरिक रूप से यहां आसा मानने कि साहितिकार कोई अलग किस्म का जीव और बागी सबस्क्राइव है अदियमिता से तो इन सारे चीदों का समनबाई करते हुए और साहितिकार को इनके बीच में लाते हुए काम किया जाय तो वह भी नया कोई नई द्रश्टी भी खुलेगी और विचार भी नए खुलेंगे थोड़ा ये भी एक तलाश है कि कई साहितिकार इस समय आइसोलेशन में चले गए हैं उन सब को लाया जाए उनसे बात्चीत की जाए समवात प्यादा किया जाए और ऐसा करते समय अन विधाओं पर भी द देखने को भी लगए क्योंकि अब तक तो बहुत कुछ देखने को भी लागए अगला जो सेसन आएगा आज तो लाश्ट डेट है अगला सेसन जब आएगो उसमें क्या नए चीज देखने को मिलन सक्पाय अपने को अभी तो एक कमेटी हम रिव्यू करेगी इस साल के पू करें तो समन्वित रूप से हिंदी के विकास का कार करें और वैश्विक रूप से करें क्योंकि यह कहना है ठीक होगा कि चीन अपनी भाषा को बढ़े अग्रिसिवली पुष कर रहा है अंतराश्य मार्च में और हमारे उर से उतना उत्तर नहीं दिया जा रहा है तो हमारे बाषा को लेकर समूब बने हर देश में समूब बने और वो एक महा सभा जैसी कुछ या एक सभा जैसी बनाएं वैश्विक सभा जो इस पर लगातार काम करती है इसलिए मैंने कहा कि एक बेंचमार कम ने बनाया है कि अभी क्या स्थितिय है अगली बार वो रिपोर्ट भी आएगी और तीसरा चिल्डरन बच्चों को लेकर एक नई चेतना फैली है तो शायद हम एक राश्ट्री चिल्डरन एकडेमी के स्थापना करें जो कि बच्चों पर काम करें शेश बाते हैं अभी कोर कमेटी बैठेगी और बात करेगी मान के चले कि आगे आने वाले समय औ इस तरह इसी इसी खुशी को बनाए रखना और विश्व रंग एक ऐसा रास्ता जिसमें की हम लोग कलाओं में बाचित करते हैं खुश रहते हैं आनन्द लेते हैं ऐसा एक रास्ता बने हमारे इसे कुशश तकहने उसे बात करने के लिए बहुत बहुत दन्यवाद यह थी हमारे साथ संतो श्योवेज जी फाउंडर आफ आई सिक्टी उनिवर्सिटी साब तोर पर कहना है कि जो विश्व रंग कारक्रम है कारक्रम के मातियम से विश्व में बहुपाल की पहचान बनी है आगे आने वाले समय में और बहुतर देंसे प्रस्तुत किया जाएगा कई तरह के रंग विखेर रहे हैं इस कारक्रम में कई तरह के लोग हैं वालीबुट से लेकर के हर तरह के लोग शामिल हुए है राजनेता से लेके लेकर हर तरह के लोग इस कारक्रम में शामिल हुए अब यह भोपाल का नाम पूरे बिश्व में फैल रहा है आगे भी ऐसे ही मैं मैं अबजल के साथ सत्यम शर्मा दखली भोपाल वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए ज़रूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक विशलेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा दखल नियूस आपके हट में आप देख रहे हैं दखल नियूस